बिग बॉस सीजन 17 के घर के अंदर अब कमिंग एपिसोड में बिग बॉस सीजन 17 के रियल हीरो अभिशेक कुमार के आखों से आसू छलक पड़ेंगे अभिशेक कुमार फूट फूट कर रोते हुए नजर आएंगे इशा मालविये के वजह से आखिरकार अभिशेक के आखों से आसू क्यों छलकेंगे और हमेशा से अभिशेक कुमार दूसरों को प्यार दिखाने वाले और गुसा दिखा कर अपना प्यार जताने वाले उस अभिशेक कुमार के आखों में आसू आखिर क्यों आएंगे ये बात आप सबी दश्कों को बताएंगे दोस्तों आज के खास रिपोर्ट में लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारी यूटूब चानल क्विक टीवी न्यूस को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो सबसे पहले क्विक टीवी न्यूस को आप सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया दोस्तों तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें आपको पताना चाहते हैं अब कमिंग एपिसोड में ईशा और अभिशेक के बीच में सबसे बड़ी लड़ाई होने वाली है और इस लड़ाई का जो सबसे बड़ा कारण होगा वो कहीं न कहीं अभिशेक कुमार का ईशा मालवी के लिए प्यार जो है वो ही सबसे बड़ा कारण होगा अब शेक कुमार ईशा मालवी को जो है बिल्कुल नहीं भूल पा रहे हैं और साथी साथ वो ईशा मालवी से किसी ना किसी कारण से जो है वो टच में रहना चाहते हैं और इसका सबसे बड़ा उन्होंने रास्ता निकाला लड़ाई जगड़ा ईशा मालवी के साथ जो है वो क अभिशेक कुमार की ना सिर्फ अभिशेक कुमार की बुरी तरह से बेज़ती कर रही है बलकि अभिशेक कुमार को कह रही है कि तू तू यहाँ तेरे मूर के हिसाब से मैं तूसे बात नहीं करूंगी और तेरे हिसाब से मैं यहाँ पर बात नहीं करूंगी अभिशेक यह बा अब आपको जो है याद करते वे नजर आने वाले हैं अभिशेक कुमार और कहते वे नजर आएंगे कि मैंने तो सिर्फ और सिर्फ इशा से मैंने प्यार किया था और इसके बदले में मुझे क्या मिला मुझे क्या मिल रहा है मुझे इतनी बेज़ती मुझे प्यार करने का नजर आने वाले हैं अभिशेक कुमार जो है फूट फूट कर रोते हुए नजर आएंगे ये सारी की सारी बातें कहते हुए साती साथ यहां पर ईशा मालवी को अभिशेक कुमार पर बिल्कुल तरस नहीं आएगा और अभिशेक कुमार रोते रो रहे होंगे और वहीं यहां इशा मालवी दुसरे साइड जो है हस रही होंगी समर्थ के साथ जो है वो मिलकर और साथी साथ वो लगातार ये कह रही होंगी कि हाँ इसका तो नौटंकी चालू हो गया फिर फिर चालू हो गया ये तो ये इसके मूर के साब से कौन बात करेगा इस से इसका मूर कप क्या रह इस बात की जो है किसी को कोई भना की नहीं लगती ये बात जो है वो कहती बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है अभिशेग ये बात भी भोलती है जिसकी वज़े से अभिशेग कुमार लगातार ये सारी की सारी बातों को सुन सुन कर रो रहा होता है फूट फूट कर रो रहा हो हाला कि इसके बाद जो हैं अंकिता लोखंडे उसके पास आती हैं और अंकिता लोखंडे उसके समझा रही होती हैं कि ऐसा नहीं करते बाबु रोया नहीं करते यह बात जो है वो समझाती हैं अंकिता लोखंडे तो यह चीज़े जो आप सभी दर्शकों को देखने को मिलेंग upcoming episode में किते ज़त excited हैं आप upcoming episode को आप देखने के लिए अब शेक कुमार के रोने को देखकर आपके भी आखों में क्या आसू आए या नहीं हमारे आखों में तो आसू आए इसे लेकर क्या है कहना आपका आज के खास report में यही बात आप हमें बताएं